जैश्री कृष्णा महा भारत अद्भुत गरंद है महा भारत भारत की महानता को जानना है तो महा भारत पढ़ें छत्रबती शिवाजी महाराज जैसे महान चरित्र को निर्मान करने वाला गरंद है यानी महा भारत महारणा प्रताप जैसे शेर भारत को देने वाला गरंथ यानी महाभारत पूरी दुनिया को सिर्फ एक गरंथ से जान लेना है तो उस गरंथ को पढ़ने के लिए जो है वो है महाभारत पूरी दुनिया में बहुत सारे साइंटिस्ट, बहुत सारे महापुरुष हमारे बहुत सारे क्रांतिकारी निताजी सुभाश बोज जैसे महानायक जिस गरंथ को हमेशा साथ में लेकर चलते थे वो श्रिमत बगवत गीता हमारा रास्ट्रिय गरंथ वो देने वाला गरंथ यानि महाभारत जिवन में शांति और स्पस्टता चाहिए ना तो महाभारत पढ़ें महाभारत सिरियल और महाभारत गरंथ में बहुत बड़ा अंतर है तो सिरियल को भले आपने देखा हो जिसने भी बनाई है अच्छे है तुसे बनाई होगी पर गरंथ इसकी विशेस्ता ही अलग है उसको पढ़ें कृष्ण की ताकत को जानना है तो महाभारत पढ़ें पूर्ण पुर्शोत्तम उसके जैसा मित्र पुत्र राजनितिग्य नेता अरे हर क्षेत्र में जो है संगीत में तो कृष्ण है नृत्य में तो कृष्ण है बालक जो है उसके लिए भी आदर्श कृष्ण है यू आवस्ता में सुदर्शन धारी वो कृष्ण है वृद्धा वस्ता में भी जिसके भजन गया जाये हर जगहां पर उन्हों भगवाण स्री खिन को जानना है तो महाभारत का गरंत पढ़ें हमारा ये पाथ भी जो है वो महाभारत के पट के उपर से ही रचित है महाकवी भास महाकवी भास ने जो भास नाटक चक्र कहा जाता है उनके जो नाटक हैं उनमें से जो ये हमने लास्ट ये नाइन स्टैंडर्ड में भी चैप्टर थर्टीन था दिस्ट्यागो ग्रहनम स्वंतम गुरुहन नला बल्लो वाला अगर आपको याद हो वो भी महाभारत की पठकता के उपर से ही महाकवी भास ने कुछ कल्पनाए करके बहुत अच्छा नाट्या रचत क्या है और अभी जो अपना है चैप्टर फूर जनार्दनस्य पष्चि महसंदेश फाइनल मेसेज ऑफ लॉर्ड कृष्णा जनार्दन यानि कृष्णा और पष्चि महाभास ने लिखा है दूत गटुत कचम इस नाट्या में से इसको लिया गया है तो इसकी भी पूरी कथा सुनते हैं इस कथा के उपर मैंने एक बहुत अच्छी कविता भी बनाई है आपके ही रिस्पॉंसिस के उत्साहा से बनी है उस कथा की जो कविता है उसको भी मैं यहाँ आई बटन में रखता हूँ उसको भी आप जरूर देखें और इस कथा को भी सुनें बहुत अच्छी है जे श्री कृष्णा महाफारत ग्रंथ में जो युद्ध का वरनन है अभी युद्ध का वरनन भी अद्बुत है उसको भी बढ़ना चाहिए है पर उसमें जो अभी मन्यों की मृत्यों के बाद परिस्ति दिया यही है कि कवराओं को आनन्द है मतलब उन्होंने बहुत बड़ी सिद्धी प्रप्त किया अभी मन्यों को मारकर जिसको मारना उनके लिए लगबगा संभाव था उसको उस अभिमन्यों को मारा है उसका उनको पाशवी आनन्द है पर गलत तरीके से मारा है तो अरजुन कौन है कुरुशन कौन है ये उनको पता है तो गवराड भी वैसे ही है दूसरी साइड अरजुन को जब पता चला है कि पुत्र की मृत्यों हुई है वो भी गलत तरीके से तो उसका क्रोध ये भी एक परिस्तिती है और इसमें भगवान कृष्ण ये सोचते हैं ऐसा महाकवी बासने कलपना की है कि एक अंतिम बार और उनको संदेश दिया जाए कि इस बार सुधर लो वरना काल तुमारे सामने होगा तो उसके लिए उन्होंने गटोतकच को चुना है दूसरी कलतना ये की है कि धुरुतरास्टर भी उस सभा में बैठा है जिनरली धुरुतरास्टर कवे युद्ध भूमी में आया नहीं पर यहां उसको भी सभा में बैठाया है और बगवान कुरुष्ण ने गटोतकच के द्वारा संदेश बेजा है और गटोतकच वहां पर कवरों की सभा में प्रवेश करता है वहां से हमारी कहानी शुरू होती है गटोतकच ने एंटर होते ही देखा कि मतलब उसको पता था कि वह सौ कवरों तो बैठे ही है पर यहां उन निकमों का बाप बिया बैठा है यह देखते ही उसको थोड़ा गुसा आया पर कुरुष्ण का संदेश वहाग था पांडों की टीम में से था तो नम्र था समस्कार जाते ही उसने पिता मह को यानि की दृतरास्ट को प्रणाम किया उसके ग्राणफादर हो जाएंगे ना पांडू के बड़े भाई हैं तो पिता मह को प्रणाम किया फिर उसने कहा कि नहीं डैरेक्ट मैं प्रणाम नहीं कर सकता पहले मेरे सारे एल्डर्स सारे सोच लिया था कि सौनिकमों का बाप है पर उसने नजदीक जाकर यह नहीं कहा नजदीक जाकर उसने कहा कि पिता महा आप कितने नोबल इंसान हो कितने अच्छे इंसान हो आप तो नोबल हो ही आप ने कितने सारे नोबल पुत्रों को जिन्म दिया है और ऐसे पिता महा को भग आथ में चक्र है उसने संदेश दिया है इसे शांती का तो दुरुतरास्ट एक दम से खड़ा हो गया अपने सियुहासंद पर से की बोलो क्या संदेश है कुरुष्ण का ऐसे घटतकच बोलता है कि पर खड़े क्यों रहे हो बैठो शांती से बैठकर भी आप कुरुष्ण का स अब फिर घटतकच ने कहा कि पिता महँ सुनो जब अभी मन्यू की मृत्यू हो गया और दुखी होकर वो बोलने लगा कि अरे बेटे अभी मन्यू हमारे कुरू फेमिली के कुली पक यदू फेमिली के प्रवाल अंकूर बीज तू जो है तेरी माँ अभी जिन्दा है तेरे मामा यानि भगवान कृष्णा भी जिन्दा है तेरा पिता यानि माया भी जिन्दा हूँ तू हम सब को छोड़ कर क्या पिता महँ पांडू को मिलने की आशा से तो स्वर्ग में गया है ऐसा अर्जुन के दुख का वर्नन गटोतकच ने धृतरास्ट्र के सामने किया और फ तो ची आपका क्या होगा आप जो है वो अभी से अपनी आत्मा में थोड़ी ताकत इकठा करते रहें कहीं ऐसा ना हो कि आपके पुत्र मरें और उसके दुख में ही आप भी साथ में 100 के साथ 101 नोचन लो ऐसा ना हो कहीं मतलब हवन में जैसे वो समीध जल जाती है वैसे कही आपके प्राण भी उस दुख के अगनी में जल ना जाए ऐसा बहुत शांती से और सांतवना देते हुए धमका दिया कि आप मतलब आपके 100 तो मरेंगे ही उसके साथ आपका भी टिकेट भड़ेगा ऐसे तो शकुनी गुसा हो गया शकुनी ने कहा ऐसे तू बोल देगा और सौ मर जाएंगे ऐसा अगर सिर्फ बोलने से ही पूरी पृत्वी जीती जाती हो अगर सिर्फ बोलने से ही साड़ेक शत्री और सारे योद्धा मारे जाते हो तो तो हमने कपका बोल दिया होता गटोत कटने का आकान शकुनी बोला अबे शकुनी पहले वो जुगार का युद्य उद्र को गुस्टे को गुस्ट वो ला अभर तो अपनी सुभाओं पर गया तो उसchem को क्या गाली लगे है हम भी राक्षस जैसे ही खतरनाख है हम भी राक्षस जैसे ही भयंकर है घटत कच बोला चुब है तुम लोग तो राक्षसों से भी कुरूर हो गातकी हो राक्षस भी तेरे जैसे नहीं होते क्यों तो वह राक्षस भी अपने भाईयों को कभी लाक्षा गुरु हमें बंद क करके जड़ाते नहीं राक्षस भी अपनी भावी के सिर पर हाथ नहीं लगाते ऐसी वो सारी मतलब लाक्षा गुरु वाला प्रसंग और द्रगपदी वस्त्रहरन वाला प्रसंग घटुत कते दुर्योदंद को याद करवाया तो दुर्योदंद गुसा गया उसने कहा देख तो मेसेंजर बनकर आया है दूद बनकर आया है तो चुप चाप मेसेज दे और हम जो मेसेज तुझे दे वो लेकर तो यहां से निकल हम तेरे जैसे चुटपुट दूद को संदेश वाह को मेसेंजर को मारते नहीं है तो गुसा आया अभी घटुत कच को कि क्या मेसेंजर स पूरा हो जाता घटोतकच की ताकत का वर्णन कभी महाभारत में पड़े जवर्दस्ते और दुर्योदन तो दुर्योदन था उसमें कहां मतलब गलुड़िये में ताकत और इतनी बुद्धी भी थी कुरुष्ण को भी मारने के लिए उसने ट्राइ किया था तो घटोतकच को कोई चुना है क्योंकि वर्णा तो दुर्योदन था नहीं तो दुर्योदन खड़ा हो गया तो साथ में उसके चमचे भी सारे खड़े हो गए पर दुरुत्रास्ट्र को ध्यान में था कि कुरुष्ण ने गटोतकच को भेजा है और अगर अभी यहां युद्ध चालो कि अवभी से मांगी मतलब दादा अपने पोते से मांग राए प्रुष्ण का संथेश आपको दे रहा हूं सुनिये कुरुष्ण का अन्तिम शंदेश जनार पश्चि महसंदेश है कि धर्म का आचरण करो आपके जितने भी रिलेटिव्स हैं कवराओं के रिलेटिव्स कितने होंगे एक तो सौ तो भाई थे और उस समय पर शायद दो तीन दो तीन पत्निया होंगी तो तीन सो पत्निया इतने साले इतने बेटे बापरेबाप पुरा म यह आपको पन्डव का रूप दारण करके यमराज आपको मिलेंगे कृतांत आपको मिलेंगे जो सूरिय के किर्णों की गती से आपके सामने आएंगे तो अगर बच पाओ तो बच लेना और बाकी सुदर लेना ऐसा अगटर उत्कच ने संधेश दिया और उह वहाँ से चल गया और हमारी कथा यहां पूर्ण हुई यह कथा आपको कैसी लगी वो भी बताएं और अभी ही इस वीडियो को पोज करके आप पहले इस कथा के ऊपर जो बनी हुई कवीता है ना वो यहां आई बटन में दी है तो वहां से आप इस कवीता को सुने आपको लगबग हर एक श तो इस चेप्टर में जो कहा है गटोतकच प्रवेश कर रहा है वहां से शुरुआत होती है प्रविश्य ब्रेकेट में दिया है प्रविश्य यानि हैविंग एंटर्ड ये सम्मंदक भूत कृदंत हुआ तो गटोतकच ने आते ही दृतरास्टर को देखा तो बोल्ड पड शुत यानी हंड्रेड तो हंड्रेड इग्नोबल्स के उत्पादईता फादर आफ अंड्रेड इग्नोबल्स ऐसा उसने सोचा जाते जाते पर नजदीक जाकर उपसृत्य बाइग नियर उसने कहा पिता महा अभिवाद है गटोतकच अभिवाद है आइग बोर आउं ट्र पर वहाँ गटोत का के बाट डोट डोट मतलब उसने गटोत का बोलकर छोड़ दिया फिर ब्रेकेट में लिखा है इती अर्धोकते इती अर्धोकते दस स्पीकिंग हाफ सेंटेंस आधा ही बोलकर फिर उसने कहा कि ना ना I am a kramah it is not in the kram it is not in the order ये सही kram में नहीं हुआ क्य elders युदिस्टिर वगेरा जो मेरे elders हैं they all bow down to you वो सभी आपको अभिवाद हैं ती नवस्कार कर रहे हैं और पश्चाद गटोत कचो हम अभिवाद है फिर मैं या निकी गटोत कच गटोत कच अहम देन I गटोत कच bow down to you रुतराष्ट ने उसको बुलाया और कहा एही एही पुत्र कम संद कम आओ बेटे आओ गटोत कच ने कहा अहो कल्याना खलू अत्रभवान your majesty you are खलू really indeed कल्यान है you are noble इतना ही नहीं अब कल्याना नाम प्रसूतिम हो you are the father of nobles प्रसूतिम का आर्थ भी उत्पादईता की तरह यहाँ पर father ऐसा किया गया है so you are the father of nobles ऐसे पिता महम ऐसे grandfather को आह भगवान चक्रायुध है लौर्ड चक्रायुध चक्रा जिसका आयुध है whose weapon is chakra यहने की भगवान कृष्ण ये वहूर ही समास हुआ उन्होंने आपको कुछ कहा है he has said something to you to the grandfather who is the father of nobles and who himself is a noble person और कृष्ण का नाम सुना तो already tension में था तो धृत्रास्त्र आसनात उत्था या आसन से खड़ा हो गया by getting up from the throne उसने कहा कि मागना पयती भगवान चक्रायुध है what does Lord Krishna order क्या आगना है क्या संदेश है उनका खटोत कच कह रहा है no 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 यूठ लिसन द मैसेज अप क्रिष्ण जनार्दन यानि क्रिश्ण तो यूशुड लिसन द मैसेज आप कृष्ण आप आप आशन पर बैठ कर भी सुन सक्ते हैं तो तो वहीं ऐसे ही सुनो तुत्रास्ट्र ने कहा यत आग्णा पयादी भगवान चक्रायुदा जैसी भगवान क्रश्नगी आग्णा उपविश्यती फिर जो है हमने जैसे स्टोरी में देखाता कि गटोतकच अर्जुन के दुख को सुना रहा है और प्यार से शांती से सांतवाला देते हुए धमका भी रहा है तो गटोतकच ने कहा पितामह शुरुयताम लिसन सुनो और फिर जो अर्जुन बोला अर्जुन का जो दुख है अर्जुन्स लेमेंटेशन ऐसा इंग्रिस क्वेश्यन अंसर में क्वेस्टेंस भी है तो उसमें अर्जुन जो कहे रहा है कि हावत्स अभिमन्यो ओसन अभिमन्यू हावत्स कुरुकुलप प्रदीप अर्जुन का जो डाइनस्टी था कुरुवंश था तो प्रदीप, Lamp of Guru डाइनेस्टी, हावत्स, यदुकुल प्रवाल, यदुकुल यानि यादव का कुल, अभिमन्यू की माता सुबद्रा, जो कि कृष्ण की बहें थी और यादव कुल था, तो यदुकुल का प्रवाल, प्रवाल यानि सायन, सायन आफ यदु डाइनेस्टी तव जननिम् मातुलम् माम अभी परित्यज्य तेरी जननि यानि मधर मातुल मातुल शब्दकार था मैटनल अंकल और माम अभी मुझे भी परित्यज्य बाई लीविंग यॉर मधर मैटनल अंकल अबिमन्यू के दादा यानि पांडू राजा जो स्वरगस्त हो चुके थे तो उनको देखने की आशा से तो स्वरग में चला गया ऐसा अरजुन दुखी होकर कह रहा है ऐसा गटोतकच ने धृतरास्टर को कहा और फिर गटोतकच ने कहा कि पिता मह एक पुत्र विनाशात अर्जुनस्यतावत इदृशी खलू अवस्था अर्जुन के कितने मर एक पुत्र वप by the death of by the विनाश of one son if this is the condition of अर्जुन अर्जुनस्यतावत इदृशी खलू अवस्था कापुनाह भवताह भविश्यती आत्मबला धानम कुरुष्व अपने आत्मा में बल धारन करें, समन अप्धा स्ट्रेंथ इन योर सोल, अपनी आत्मा में बल धारन करें, जिससे क्या ना हो जाए, कि कहीं आपके बेटों के मरने के दुख में आप भी ना मर जाए, बेटों के मरने के दुख के अगनी में कही आपके भी प्राण ना जल जाए यथा अते पुत्रशोक समूथित ओग्निरन दहित प्राण जम। आपका जो प्राण है वो पुत्रों के मरने का जो शोक है उससे समुथित समुथित शब्दकार्थ है emerged samuthithith plus agni plus na samuthithith यानि emerged ऐसा fire agni उसमें na the hit it doesn't burn na jalee क्या तो आपका प्राण किस प्रकार से तो जैसे यगन में हवन में जो वो लकडी जल जाती है जो समीद जल जाती है हवी ही हवी रिती हवी ही इती तो like that oblation your life should not burn like that oblation in the fire that is emerged from the sorrow of death of sun तो इस प्रकार से उसने ये भी कहे दिया कि अर्जुन दुखी हुआ है उसने ये भी कहे दिया कि आपके सौके सौब मरेंगे ही और आपका भी टिकेट फटेगा ये उसने इतने में समझा दिया जो कृष्ण ने उसको कहा होगा और फिर शकुनी ये सुनकर शकुनी तो शकुनी था वो बोल पड़ा उसने कहा यदी स्यात वाक्य मात्रेण निर्जिते यम वसुन्दरा सिर्फ ऐसे वाक्य मात्रेण only by speaking some words सिर्फ कुछ बोलने मात्र से अगर पुरी वसुन्दरा पुरी पृत्वी अगर निर्जिता can be conquered if whole the earth can be conquered only by speaking some sentences और वाक्य वाक्य यदी भवेत अगर सिर्फ बोलने मात्र से ही हो जाए क्या हो जाए तो सर्वक्षत्र वदह यानि killing of all the warriors all the kshatriyas can be done only with some sentences then krutah then it would be done तो कब का कर लिया होता तो शकुनी ने ये कहा कि अगर बोलने से ही सब होता तो हमने कब का सब को बोलकर मार दिया होता तो गटोत कज जो है वो बोलाग शकुनी ये शह व्याहरती ये क्या शकुनी बोल रहा है शकुनी says this बोहो शकुने है ओ शकुनी अक्षान विमुच्य भवाबाण योग्या अक्ष शब्दकार्थ है डाइज पासा जुगार खेलने का गेम लिंका पासा तो लीव दे गेम ऑफ डाइज अक्षान विमुच्य भवाबाण योग्या बी केपेबल फोर आर्चरी धनुष्य चलाने के लिए थड़ योग्या हो जाओ फिर ऐसी मारा मारी की बात करो तेरे मूँपे सोधव शबा नहीं देती तो दुर्योदन गुसा हो गया दुर्योदन सह नहीं पाया मामा का अपमान वो बोल पड़ा वो हो वो हो प्रक्रदिम गतह योगा तो तेरे स्वभाव पर गया यानि राक्षसी स्वभाव क्यांकि उसकी माता हेडिमबा राक्षसी है तो प्रक्रदिम गतह तो तेरे उग्रस वभाव वाले हैं ये भी बहुर ही समास हो रहा है दुरियोदन ने कहा तू अपने आपको इराक्षस मत समझ हम भी राक्षस जैसे ही है गटुतकत ने कहा शांतम पापम चुपो जाओ you are more cruel even than the demons राक्षस भी आपके जितने कुरूर नहीं होते उतने आप कुरूर हो कुतह कैसे तो उसके लिए उसने दो उदाहरन दिये पहला उसने कहा कि न तू जतुगुरुहे सुपतान भ्रात्रून दहनती निशाचराहा जो निशाचर होते हैं, जो डैمن्स होते हैं, जो राक्षस होते हैं वो भी जतुगुरुह यानि लाक्षाघुरुह है, यानि लाक्षाघुरुह, house of stealing wax यह सायद कथा आपनों को पता होगी नहीं पता हो तो फिर कॉमेंट सेक्षन में पूछना कभी हम डिसकस करेंगे पर नतु जतु गुरुहे सुपतान यानि स्लीपिंग ऐसे ब्रात्रून यानि ब्रदर्स को न दहन्ती दो नाट बर्न कॉन तो निशाचर आहा डैमन्स इवन दो नाट बर्न दब्रदर्स sleeping in the house of sealing wax और शीरसी शीरसी यानि on head माथे पर न तथा ब्रातु हुपत्निम्स प्रुशंती निशाचर जो है डैमन्स भी अपनी ब्रातु हुपत्निम्स भाई की पत्नी को सिर पे माथे पर हाथ नहीं लगाते डैमन्स इवन डुनाट टच दा ब्रदर्स वाइफ on head तो ये दोनों बाते याद करवाई उसने कि राक्षस भी अपने भाईयों को लाक्षागरों में बंद करके जलाते नहीं और राक्षस भी अपनी भाई की पत्नी के माथे पर हाथ नहीं लगाते उसके बाल जो खीचे थे वो याद करवाया तो दुरियोदन को गुसा आ गया दुरियोदन ने कहा दूत हा खलू भवान प्रापत हा You have come as a dude, as an envoy, as a messenger You haven't come to fight to yudh करने के लिए आया नहीं है तो चुपचाप गुरुहित वागच्छ संदेश Go away by taking the message, message लेकर, संदेश लेकर निकल जा जो हम संदेश तुझे दे, वो लेकर निकल जा We do not kill the dude, we do not kill an envoy, we do not kill the messengers हम दूत को नहीं मारते ऐसी उसकी insult की, कि अगर तूत तूत विचरा दूत बन के आया है मेसेज लेकर निकल, हम तेरे जैसे दूत को नहीं मारते शेसी आने इंसल्टिंग, are you insulting me by saying me a messenger मातावत बोहो, it cannot be like that न दूतो हम, I am not a messenger दूतह अहम, I am not a messenger प्रहरद्ध्वं करो attack समाहताह, together साथ में आओ attack together, साथ में आकर आक्रमन करो और सर्वे उत्तिस्ठंती आपी वो दूर्योदन था कभी कुरुष्ण को भी मारने चला था आमने जैसे आगे डिसक्स किया तो इसको थोड़ी छोड़ेगा पर धृत्रास्ट्र समझ गया, वो खड़ा हो गया पहुत्र गटोत कच मर्शयतू भवान, ओ ग्रांटसन गटोत कच, मर्शयतू फरगीव माफ कर मत वचन अवगंता भव understand मत वचन माई वर्ड्स मेरी बातों को समझ गटोत कच ने कहा भवतू भवतू, ओके, ओके पिता महस्यवचनात दूतह अहम अस्मी दूतो हम अस्मी, दूतह प्लस अहम प्लस अस्मी, I am a messenger by the words of grandfather अदर पिता महा कह रहे हैं, तो मैं हूँ messenger, और फिर उसने कहा कि बोहो राजानह, O kings श्रूयताम, listen, क्या तो जनार्दनस्या पश्चि महा संदेशह, फाइनल message of Krishna, सुनो क्या message है, कि धर्मम समाचर धर्मम समाचर, यानि follow the religious duties, आपके धर्मकार, यहाँ धर्मकार, सत्कर्तव्य है सत्कार्य है, अभी religion उसका एक typical translation हो रहा है, जो नहीं होना चाहिए, पर हो रहा है तो धर्मम समाचर, follow the religious duties, कुरू स्वजनव्य पेक्षाम, अपने जो स्वजन है, उनकी अपेक्षा, उनकी expectations, उनकी इच्छाओं को पूरी करो fulfill the expectations of your relatives, यत कांक्षितम मन सी सर्वं इह अनुतिस्थ सर्वं इहानुतिस्थ सब कुछ सर्वं इह यानि here अनुतिस्थ यानि complete all complete here only whatever you have desired by mind, आपने भी मन से जो भी कुछ इच्छा की है, वो भी सब यही पर पूरी कर लो, ये एक जात्य उपदेश है, एक noble advice है, या तो एक noble person की advice है, जात्य उपदेश है, क्या उपदेश है कि पांडव रूपधारी पांडव का रूपधारण करके, in the disguise of a पांडव, that means अर्जुन का रूपधारण करके सुर्यांश भी ही समम सुर्या के अंशु रेज ओफ सन, सुर्या के अंशु की तरह, सुर्यांश भी ही समम, समम कारते हैं, like similar to इस अर्थ में है similar to the raise of sun, like the raise of sun, सुर्या के किरणों की गती से, सुर्यांश भी समम, उपईश यती will एप्रोच कौन तो कृतान तह यमराज यमराज विल एप्रोच यू लाइक दे रेज अप सन इन दे डिजगाईस अफ पांडव यहां अमरा वो मेसेज पुरा होता है आपने अगर कविता में भी सुना होगा न तो मेसेज बहुत अच्छे तरीके से मैंने बताने का प्रयत्न किया है कि कल अरजुन नहीं अमराज दिखेंगे दिन में तुझे सौचांद दिखेंगे तो यह जो है सूर्य के किरणों की गती से आकर तेरा नाश करेंगे तो मुझे लगता है कविता सुनोगे और यह चेप्टर हमारा यहां पर पुरा होता है आपके कुछ-कुछ क्वेस्चन आये हुए हैं इंग्रिस क्वेशन अंसर्स वगेरा के लिए तो यह एक बार चेप्टर की सीरीज हमारी पुरी हो जाए फिर हम तुरंत इसके हर चेप्टर के इंग्रिस क्वेशन आंसर्स पर भी अलग से वीडियो बनाएंगे जरूर जिससे आपको वोड की एक्जाम में जदल से जदल हेल्प हो सके आप भी इस वीडियो को ध्यान से देखें और पढ़ें अभ्यास करें दूसरों विद्यार्थियों को भी बताएं वैसे अभी तक देख रहे हो पूरे वीडियो को इसी के लिए आप पढ़ रहे हो ये समझ में आता है अच्छा है चलो मिलते हैं नेक्स्ट चेप्टर के लिए जन्यवाद जैश्री कृष्णा